केवल दो बूंद अगर आपने इस चीज़ को अपने बालों में लगा लिया तो आपके बालों को लंबा होने से कोई भी रोक नहीं पाएगा। जी हाँ फ्रेंड, केवल दो बूंद ही काफ़ी है आपके बालों को ग्रो करने के लिए, लंबा करने के लिए, मोटा करने के लिए, क्योंकि इसमें जो भी चीज़ें हमने यूज की हैं वो हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, बहुत ही फास्ट हमारे बालों को ग्रो करने में हेल्प करती है। इसलिए जिन्हें भी अपने बालों को इन गर्मियों में इतना ही लंबा करना है, साथ में ही अपने हेयर फॉल को रोकनी है, नए बाल उगाना है, तो आज की रेमेडी आप यूज करके देखें, इससे आपके बालों को हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिलेगा। और इस रेमेडी की सबसे कमाल की बात यह है, इसे बनाने में आपके टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगी, केवल पाँच मिनट लगेंगे इस रेमेडी को बनाने के लिए। और इसमें जो भी चीज़ें हम यूज करेंगे वो आपके घर में आसानी से आपको मिल जाएंगी, आपको बाहर से नहीं कुछ भी लेना है, आपको अपने पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे, बहुत ही आसानी से आपको ये घर में चीज़ें मिल जाएंगी जिसका आप यूज करके अपने बालों को इतना ही लंबा कर पाएंगे, मोटा बना पाएंगे, काला कर पाएंगे अपने बालों को। इसलिए जिनको सच में अपने बालों की ग्रोथ को बढ़ानी है, नए बाल उगाने हैं और प्लस अपने बालों को लंबा भी करना है, तो आज की रेमेडी आप एक बार यूज करके ज़रूर देखें। हंड्रेड परसेंट गारंटी है आपके बाल लंबे होंगे, मोटे होंगे, घने होंगे। और ये रेमेडी समर के लिए बेस्ट है। अगर आपके बाल भी गर्मियों में टूटते हैं, झड़ते हैं, तो इससे आपके बाल बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे और ना ही आपके बाल जो हैं बिल्कुल ड्राई होंगे, बालों में स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें यहाँ पे क्या-क्या लेना है, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और जो भी फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रही हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरीके के हेल्पफुल वीडियो के लिए, जिससे कि आप भी अपने बालों को लंबा कर पाए, अपने हेयर फॉल को रोक पाए, इस तरीके के हेल्पफुल रेमेडी को देखकर। तो इस रेमेडी के लिए आपको यहाँ पे लेना है एक मीडियम साइज़ का अनियन। इसे आपको अच्छे से इसका छिलका उतार कर इसे आपको कट कर लेना है, टुकड़ों में कर लेना है। और फिर हमें यहाँ पर लेना है गार्लिक। ये दोनों चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है और बहुत ही फास्ट आपके बालों को ग्रो करने में हेल्प करती है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके मन में ये मिथ होती है कि अनियन और गार्लिक का यूज करने से उनके बाल वाइट हो जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ये दोनों चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और ये आपके बालों को वाइट बिल्कुल भी नहीं करेगी, बल्कि आपके ग्रे हेयर को ये कवर करती है। आपके बाल जो वाइट हो रहे हैं उसे ये रोकने में हेल्प करती है। इसलिए आपके मन में अगर कोई भी डाउट है अनियन या गार्लिक को लेकर कि इससे हमारे बाल वाइट हो जाएंगे, तो मैं आपको दावा करती हूँ कि इससे आपके बाल बिल्कुल भी वाइट नहीं होंगे। बिना किसी डाउट के या डर के आप इस रेमेडी को यूज करके ज़रूर देखें अपने बालों को ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। इसे बनाने के लिए आपको एक पेन लेना है और इसमें आपको यहाँ पे लहसुन को और आपको यहाँ पे अनियन को काट के यहाँ पे रख देना है। आपको यहाँ पे तीन कलियाँ का यूज करना है लहसुन को। फिर आपको इसमें डालना है एक चम्मच यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर दें और आप यहाँ पे चाय पत्ती भी ले सकती हैं इसके जगह पे, लेकिन अगर आपके पास कॉफ़ी है तो आप यहाँ पे ले लें। और जिनके बाल भी वाइट हो गए हैं, ग्रे हो गए हैं, वो चाहते हैं अपने बालों को कवर करना, तो आप इस रेमेडी को यूज करके देखें, इससे भी आपके बाल जो वाइट हो गए हैं बिल्कुल ब्लैक होने स्टार्ट हो जाएंगे, कवर हो जाएंगे।
बस आपको इसमें एक गिलास पानी डालना है और इसे आपको बॉईल करना है जब तक इसका पानी आधा ना हो जाए। फिर ठंडा होने के बाद आपको इसे छान लेना है कटोरी में और इसी पानी को हमें अपने बालों में, अपने बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए यूज करना है। और ये जो पानी है बहुत ही फ़ायदेमंद है आपके बालों को ग्रो करने के लिए। और गर्मियों में हमारे बाल बहुत ही टूटने स्टार्ट हो जाते हैं, हमारे बालों में पसीना होता है जिससे कि हमारे हेयर रूट वीक हो जाते हैं। अगर आपको भी ये समस्या होती है तो आप इसे क्या करें, अपने बालों पे सिंपली स्प्रे करें, हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है। फिर इसे आपको अपने बालों में ऐसे ही ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। बार बार आपको अपने बालों को नहीं धोना है जिससे कि आपके बाल टूटने स्टार्ट हो जाए। इसलिए आप क्या कर सकते हैं, अपने बालों में इसे स्प्रे करके एक घंटे के लिए अपने बालों को खुला रहने दें। फिर जब ये सूख जाए तो अपने बालों पे आप हेयर स्टाइल कर ले, या चाहें तो नहाने से पहले आपको इसे अपने बालों पे स्प्रे करना है, एक घंटे के लिए लगाकर छोड़ दे। फिर अपने बालों को अच्छे से आपको धो लेना है। यहाँ पे मैंने आपको दो तरीके बताए हैं इसे यूज़ करने के लिए। आपको जो अच्छा लगे, जो अपने बालों के लिए सही लगे, आप वैसे ही अपने बालों पे इसे करें। इस रेमेडी को आप अपने बालों पे डेली भी लगा सकती हैं, कोई भी समस्या नहीं होगी। या वन वीक में आप थ्री टाइम इसे अपने बालों पे स्प्रे करें और फिर अपने बालों को ऐसे ही छोड़ दें। और जब भी अपने बालों को धोना हो तो आप उससे एक घंटे पहले भी इसे लगा सकते हैं। जैसे आपको लगाना है आप ऐसे उसे लगाएं और इससे आपके बाल दस गुना तेज़ी से लंबे होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.